नमस्कार दोस्तों, आपको हमारे चैनल Analysis science में स्वागत किया जाता है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम यहाँ पर जो है MSc first semester examination 2022-23 का मैथमेटिक्स पेपर थर्ड है, Differential Geometry. इसके पहले हमने जो है पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड अपलोड किया है। यदि आप उसको देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से जाकर के उसको देख सकते हैं। चलिए यहाँ से हम और साथ ही साथ बता दें, इस चैनल पर आपको B A, B S C, M A, M S C और बी एड का भी आपको यहाँ पर पेपर मिल जाएगा इस चैनल पर। चलिए यहाँ से वीडियो को अब शुरू करते हैं। टाइम दिए गए हैं दो घंटे का, मैक्सिमम मार्क जो है वह पचहत्तर अंकों का होगा। चलिए यहाँ से यह पेपर जो है थ्री सेक्शन में डिवाइड है, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। चलिए यहाँ से हम सबसे पहले सेक्शन ए पढ़ेंगे। देखिए यहाँ पर सेक्शन ए दिया गया है, very short answer type question. This section contains only one question which consist of five sub question. Each sub question carries three marks. Attempt any three sub question from this section. अब यहाँ से देखिए सेक्शन ए से जो है आपको पांच क्वेश्चन दिए जाएंगे, जिनमें से आपको तीन ही क्वेश्चन का आंसर देना है। यदि आप एक क्वेश्चन का आंसर देंगे तो थ्री मार्क्स मिलेंगे, यदि तीन क्वेश्चन का आंसर देंगे तो आपको नाइन मार्क्स मिलेंगे यहाँ पर सेक्शन ए से। चलिए यहाँ से क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन है यहाँ पर थ्री वन का ए पहला है, define the curvature and torsion of smooth curve. यहाँ पर डिफाइन करना है कर्वेचर और टॉर्शन, वो भी स्मूथ कर्व पर आपको। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, find the tangent of the circular helix. X equal to दिया गया है A cos T, Y equal to A sine T और Z equal to A K T. यहाँ पर आपको फाइंड करना है टेंजेंट ऑफ सर्कुलर हेलिक्स, जहाँ X equal to A cos T, Y equal to A sine T, Z equal to K T दिया गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम सी पढ़ते हैं। State the fundamental theorem, state fundamental theorem of space curve. यहाँ पर जो है fundamental theorem of space curve की जो है आपको स्टेटमेंट लिखनी है यहाँ पर। चलिए क्वेश्चन नंबर हम डी पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर डी है state the Meissner theorem. Meissner theorem यह है यहाँ पर। यह क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पेपर में कई बार विस्तृत में भी आता है। State and prove the Meissner theorem, इसका प्रूफ भी लगा लीजिएगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर डी का। क्वेश्चन नंबर ई है यहाँ पर, give the statement of Gauss Bonnet theorem. यहाँ पर जो है गॉस बोनेट थ्योरम क्या है, आपको इसमें स्टेटमेंट लिखना है। चलिए सेक्शन बी से पढ़ते हैं। सेक्शन बी है यहाँ पर, सेक्शन बी, सेक्शन बी है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। चलिए नोट में दिए गए हैं, this section contains only one question which consist of seven sub question. Each sub question carries nine marks. Attempt any four sub question from this section. अर्थात सेक्शन बी से जो है आपको यहाँ पर सेवन क्वेश्चन दिए जाएंगे, जिनमें से आपको फोर ही क्वेश्चन का आंसर देना है। यहाँ पर फोर क्वेश्चन का आंसर देना है और यहाँ दिए एक क्वेश्चन का आंसर आप देंगे तो आपको यहाँ से नाइन मार्क्स मिलेंगे। यदि आप फोर क्वेश्चन का आंसर देंगे तो छत्तीस मार्क्स मिलेंगे। हर सेक्शन बी से आपको सबसे ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे। चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। यहाँ पर टू का ए दिया गया है। यहाँ पर so that the tangent at a point P to the curve of intersection two surface in the line of intersection of their tangent plane at a P. यहाँ पर आपको दिखाना है जो tangent of point to curve होगा वो इंटरसेक्शन होगा two surface in the line of intersection of their tangent plane at P पर। क्वेश्चन नंबर बी है यहाँ पर so that the oscillating plane at P has a general contact of second order and with the curve of at point P. यहाँ पर भी दिखाना है कि oscillating plane at the point P पर जो है general contact of second order with the curve at P पर। क्वेश्चन नंबर सी है, क्वेश्चन नंबर सी यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सी है calculate the curvature and torsion of cubic curve given R equal to U U square U cube. यह क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार है पेपर में तो कई बार आता है कि क्वेश्चन कर्वेचर और टॉर्शन निकालने के लिए अलग अलग क्वेश्चन देगा। यहाँ पर कर्वेचर टॉर्शन कैसे निकाला जाता है इसको जरूर लगा लीजिएगा और यह क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो है आर इक्वल टू you और यू स्क्वायर यू क्यूब दिए गए, यहाँ पर आपको कर्वेचर और टॉर्शन निकालना है बस। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर डी है so that the metric invariant metric remain invariant under the parametric transformation. यह क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यह पेपर में भी कई बार आया है। यहाँ पर सो that जो metric remain invariant under the parametric transformation होगा इसको दिखाना है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर ई है यहाँ पर find the first fundamental coefficient and the area of anchor ring corresponding to the domain दिया गया है। यहाँ पर zero less than equal U less than equal to pi, zero less than equal to V less than equal to two pi यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर आपको दिखाना है, यहाँ पर निकालना है इसका एंकर रिंग। चलिए क्वेश्चन नंबर हम एफ पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एफ है state and proof Weingarten equation. यहाँ पर वेनगार्टन इक्वेशन की आपको स्टेटमेंट लिखनी है और साथ ही साथ प्रूफ करना है। यह क्वेश्चन भी पे इम्पोर्टेंट है, इसको भी लगा लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर जी है find the value of Gaussian curvature and mean curvature at the point of right helix R equal to U cos V, U sine V और ए वी। हेंस सो that दिखाना जो राइट हेलिकोइड होगा इसे मिनिमल सरफेस पर होगा, यहाँ पर यह भी दिखाना है। सबसे पहले इसका गॉसियन कर्वेचर और मीन कर्वेचर निकालना है राइट हेलिकोइड पर और साथ ही साथ दिखाना है कि राइट हेलिकोइड जो है इसे मिनिमल सरफेस होगा। सेक्शन सी है यहाँ पर Section C long answer type question. This section contains only one question which consist of four sub question. Each sub question carries 50 marks. Attempt any three to attempt any two sub question from this section. अर्थात सेक्शन सी में जो है आपको जो है यहाँ पर फोर क्वेश्चन दिए जाएंगे, जिनमें से आपको दो ही क्वेश्चन का आंसर देना है। यदि आप एक क्वेश्चन का आंसर देंगे तो आपको फिफ्टीन मार्क्स मिलेंगे और सेक्शन सी से आपको टोटल यहाँ पर तीस मार्क्स मिलेंगे यदि दो क्वेश्चन का आंसर देंगे। चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन है पहला है state and prove the Serret Frenet formula. यह क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पे, पेपर में तो हर साल आता है यह क्वेश्चन जो है। स्टेट एंड प्रूफ जो है सेरेट फ्रेनेट फार्मूला क्या है, इसके स्टेटमेंट लिखनी है और उसको प्रूव भी करना है। क्वेश्चन नंबर बी है find the involute evolutes of circular helix x equal to A cos theta, Y equal to A sine theta, Z equal to A theta tan alpha. यहाँ पर आपको इन्वोल्यूट्स और इवोल्यूट्स ऑफ सर्कुलर हेलिक्स दिया गया है, इसमें आपको इवोल्यूट्स इन्वोल्यूट्स निकालना है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर सी है state and prove Gauss formulae for a surface. यहाँ पर गॉस फार्मूला ऑफ सरफेस जो है उसकी स्टेटमेंट लिखनी है और उसका प्रूव भी करना है। क्वेश्चन नंबर डी है यहाँ पर state and proof Euler theorem and show that दिखाना है कि normal curvature at the point on the surface two direction at a right angle is a constant होगा एंड साथ ही साथ दिखाना है कि equal to the sum of principal curvature at that point यहाँ पर। चलिए अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पहली बार है चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.